नमस्कार दोस्तों, मेरे किचन में एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी मलाई ब्रेड पिज़्ज़ा। ये झटपट बन के तैयार हो जाता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर आपके पास चीज़ नहीं है तो कोई टेंशन की बात नहीं है, क्योंकि घर के दूध की मलाई से आप ये पिज़्ज़ा बना सकते हैं। मलाई तो हर किसी के घर में मिली जाती है। साथ ही साथ हम इस पिज़्ज़ा में डालेंगे ढेर सारी सब्जियाँ, जो इसको टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी बनाएँगी। आप अपनी मनपसंद खूब सारी सब्जियाँ इस पिज़्ज़ा में डाल सकते हैं। बहुत ही ये पिज़्ज़ा यमी लगता है। तो रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो आइए फिर अपना ये टेस्टी सा ब्रेड पिज़्ज़ा बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए लिए है हमने हरी, लाल और पीली वाली शिमला मिर्च और इसको बिल्कुल बारीक बारीक हमने काट लिया है। जो बच्चे सब्जियाँ नहीं खाते उनको सब्ज़ी खिलाने का ये बहुत ही अच्छा तरीका है। थोड़ी सी हमने ये चीज़ घिस ली है। ये हमने दो गाजर ली है जिनको बारीक ग्रेट किया है। थोड़े से स्वीट कॉर्न जिनको हमने बॉईल कर लिया है। ये है घर के दूध की मलाई। अब हम सभी सब्जियों को मिक्स करेंगे। सब्जियाँ आप इसमें अपनी मनपसंद कोई और भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास पनीर रखा हुआ है तो आप इसमें पनीर भी घिस के डाल सकते हैं। सभी सब्जियों को हमने बारीक बारीक काटा है ताकि हम आराम से इसको ब्रेड पे लगा सकें। देखिए कितनी सारी सब्जियाँ हो गई और देखने में कितनी अच्छी लग रही हैं। अब इसमें डालेंगे हम एक हरी मिर्च काट के। आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो आप इसमें थोड़ी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन हम बच्चों के लिए बना रहे हैं इसलिए इसमें मिर्च कम रखेंगे। सभी सब्जियों को अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। अब इसमें डालेंगे हम अपना घिसा हुआ चीज़। अगर आपके पास चीज़ नहीं है तो कोई टेंशन की बात नहीं है, आप बिना चीज़ के सिर्फ घर के दूध की मलाई से ही इसे बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगते हैं। देखिए सारे कलर कितने अच्छे लग रहे हैं, सफ़ेद, पीला, लाल, हरा। अब इसमें डालेंगे हम अपनी मलाई, दो चम्मच भर के इसमें मलाई डालेंगे। मलाई हमें बिल्कुल फ्रेश ही लेनी है और रूम टेम्परेचर पे ही लेनी है। मलाई डाल के हम सब्जियों के साथ इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये पिज़्ज़ा की सबसे आसान रेसिपी है, लेकिन जब आप खाएँगे तो आप समझ ही नहीं पाएँगे कि ये आपने घर पे बना लिया है, इतना ज़्यादा टेस्टी। अब इसमें डालेंगे हम थोड़े से सूखे मसाले। आधी चम्मच हमने डाली है धनिया पाउडर, आधी चम्मच काली मिर्च। काली मिर्च का बहुत अच्छा टेस्ट आता है तो अगर आपके पास है तो आप ज़रूर डालें, नहीं तो आप इसमें लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। स्वाद के अनुसार इसमें हम नमक डालेंगे। थोड़ा सा हमने डाला है भुना हुआ जीरा पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक। और मेरे पास रखा हुआ है थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और पिज़्ज़ा सीजनिंग जो पिज़्ज़ा के साथ आता है तो वो भी मैं इसमें ऐड करूँगी ताकि बिल्कुल हमारी ब्रेड पिज़्ज़ा में पिज़्ज़ा वाला टेस्ट आए। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप लाल मिर्च को मिक्सी में दरदरा सा पीस सकते हैं, आपके चिली फ्लेक्स रेडी हो जाएँगे। नहीं तो आप ये मार्केट से भी ले सकते हैं, ये इजीली मार्केट में मिल जाते हैं। एक बार आप इस तरह की चीज़ लेके रख लो, लंबे टाइम तक ये चलती हैं और जब भी हम इस तरह की कोई डिश बनाते हैं तो इसका टेस्ट ये बहुत ही ज़्यादा इन्हेंस कर देती है, बहुत ज़्यादा टेस्ट अच्छा हो जाता है। अब सभी मसाले डालने के बाद इसको एक बार फिर से हम मिक्स करेंगे। सारे मसाले डालने के बाद हम सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत अच्छा हमारा मिक्सचर बनके तैयार हो गया है। देखिए कोई भी सब्जियाँ अलग-अलग नहीं बिखर रही हैं, मलाई की वजह से सभी सब्जियाँ एक जगह देखिए इकट्ठी हो गई हैं। अब हम लेंगे अपने ब्रेड के स्लाइस और इस पे डालेंगे हम एक एक चम्मच पिज़्ज़ा सॉस। अगर आपके पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं है तो आप टोमेटो केचप भी डाल सकते हैं या फिर टोमेटो केचप में आप लाल मिर्च की चटनी मिक्स करके डाल सकते हैं। और इस सॉस को हम अच्छे से ब्रेड पे फैला देंगे। अब डालेंगे हम ब्रेड पे अपनी सब्जियाँ। आप खूब सारी सब्जी इस पे डाल सकते हैं। पूरी ब्रेड पे सब्जियों को फैलाएँगे। दूसरी ब्रेड पे भी हम इसी तरह से पहले ये सॉस फैलाएँगे और उसके बाद सब्जियाँ डाल के सब्जियाँ भी इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे।
इधर हमने अपना फ्राई पैन गर्म होने के लिए रख दिया है। इस पे डालेंगे हम थोड़ा सा घी। घी की जगह आप बटर भी ले सकते हैं, फिर या फिर आप इसको तेल में भी सेक सकते हैं। घी हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब इस पर हम अपनी ये ब्रेड रखेंगे। आप एक एक ब्रेड भी चाहे सेक सकते हैं। और ऊपर से डालेंगे हम अपनी ग्रेट की हुई चीज़। अगर आपके पास पनीर है तो चीज़ की जगह आप यहाँ पे पनीर भी डाल सकते हैं। अब हम बिल्कुल सिम गैस पे इन ब्रेड को सेकने के लिए रख देंगे। धीरे धीरे ब्रेड को सीखने देंगे। बीच बीच में हम पैन को हिलाते रहेंगे ताकि हमारी ब्रेड जले नहीं। जैसे जैसे ये सिकती जाएँगी, चीज़ मेल्ट होती जाएगी। देखिए, चीज़ मेल्ट होनी शुरू हो गई है। आप सभी ब्रेड को इस तरह से ढक के ही सेकें। अगर आप ये बच्चों को दे रहे हैं तो ऊपर से आप इस तरह से एक एक ब्रेड और लगा सकते हैं। ब्रेड पे ऊपर से थोड़ा सा घी लगा के इसको भी आप दूसरी तरफ़ से सेक सकते हैं। इससे बच्चों को खाने में इजी हो जाता है। वैसे तो आप ये ब्रेड बिना ऊपर ये ब्रेड स्लाइस रखे भी खा सकते हैं, लेकिन बच्चों को इस तरह से देने से बच्चे आसानी से इसको खा लेंगे बिना इसको बखेरे। दूसरी तरफ़ से भी हमारी ब्रेड सिक गई है। सभी ब्रेड पिज़्ज़ा को हमें इसी तरह से बनाना है। बहुत ही ये मज़ेदार लगते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। जब ये अच्छे से क्रंची हो जाएँ तो आप इनको निकाल लें और बीच में से इनको काट के बच्चों को सर्व करें। तो देखिए कितनी जल्दी हमने ब्रेड पिज़्ज़ा बना लिया है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बना है। अपने दूसरी ब्रेड को भी हम इसी तरह से सेकेंगे। पहले थोड़ा सा घी लगाएँगे। घी लगाने से पहले आप फ्राई पैन को थोड़ा सा साफ़ कर लें और अब इस पर हम अपनी ब्रेड रखेंगे। ऊपर से थोड़ी सी चीज़ डालेंगे। चीज़ आप अपनी पसंद से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। जितनी ज़्यादा इस पर आप ये चीज़ या फिर मलाई डालेंगे, उतनी ही ज़्यादा ये टेस्टी बनेंगी। इधर देखिए हमने ये ब्रेड पिज़्ज़ा बीच में से काट दिए हैं। कितने मज़ेदार लग रहे हैं देखने में। इनको गर्मा गर्म खाइए, आपको मज़ा आ जाने वाला है और बच्चे तो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाने वाले हैं। देखिए कितनी सारी इसमें सब्ज़ियाँ हैं, चीज़ है, मलाई है।
सभी ब्रेड को आप इसी तरह से सेकें और गर्मा गर्म बच्चों को ये सर्व करें। देखिए सब्ज़ियाँ, चीज़ मेल्ट हो गई हैं, कितनी अच्छी लग रही है। चीज़ आप इस पर थोड़ी ज़्यादा भी लगा सकते हैं या फिर आपको पसंद नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो आज की आपको ये हमारी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें। आप भी ये पिज़्ज़ा बना के इंजॉय कीजिए, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। देखिए कितना जूसी है अंदर तक। बहुत जल्द मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय। खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।